जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? ओके, तो आज की वीडियो हमारे पास एक Laptop है जिसका नाम है Lenovo Yoga Slim 7i। Light weight laptop है, 14 इंच डिस्प्ले साइज है इसका, जो कि एक OLED Display है। ये आता है intel core ultra 7 के साथ, 16 कोर 22 थ्रेड बेस्ड, 155S series का प्रोसेसर है ये। साथ में integrated Intel Arc graphic card, 32 GB का रैम है, LPDDR5X, 1 TB Gen 4 SSD, WiFi 6E, Bluetooth 5.3, साथ में विंडोज 11 और एमएस ऑफिस भी मिल जाएगा। एंड ये एक ईवो सर्टिफाइड Laptop है, तो ईवो सर्टिफाइड लाइट वेट होगा, बैटरी लाइफ थोड़ा बेटर होगा। और इंटरेस्टिंग ये है कि ये Microsoft Copilot के साथ भी आता है। अभी उसकी बात करते हैं। And by the way, this video is sponsored by Lenovo and Microsoft. और बॉक्स में इसके साथ 65 वोट का एक फास्ट चार्जर मिलता है, टाइप सी बेस्ड, और इसके अंदर जो बैटरी है वो है 65 वोट आवर की बैटरी है। 7 टू 8 आवर्स की बैटरी बैकअप दे सकता है आपको। एंड काफी लाइट वेट है, 1.3 केजी। फिजिकली शुरू करें, ये Laptop एल्यूमिनियम मेटल बिल्ड है। Laptop की फिनिशिंग अच्छी है। जो बॉटम साइड है ये थोड़ा कर्वी शेप में है, तो इसको ना होल्ड करना काफी कंफर्टेबल है। इसके lid one hand easily open हो जाती है। और ओपन होते ही सबसे पहले भाई ध्यान जाता है इसके कीबोर्ड पे। एलईडी बैकलिट कीबोर्ड है ये, और इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस कुछ ऐसा है, अच्छा है टाइपिंग एक्सपीरियंस। की ट्रेवल डिस्टेंस 1.5 mm। ट्रैक पैड का साइज बड़ा नहीं है ज्यादा, थोड़ा बड़ा होता है और कंफर्टेबल होता है, लेकिन Laptop 14 इंच का है ना, उस हिसाब से इसका जो साइज है वो डिसेंट है। ये साइड में दोनों साइड फ्रंट फायरिंग स्पीकर है, फ्रंट में ग्रिल बना हुआ और बैक साइड यहाँ पे ग्रिल बना हुआ है। इसके लिए दो वोट के चार स्पीकर्स हैं। कंसिडरिंग विंडोज Laptop जिस तरह के भाई स्पीकर्स मिलते हैं उस हिसाब से आउटपुट इसका ठीक लगा मुझे। ये डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट के साथ आता है और फ्रंट में यहाँ पे आपको 1080p webcam मिल जाएगा।
अगर इसके ऑडियो और वीडियो क्वालिटी की बात करें तो ये वीडियो इसी Laptop से शूट हो रहा है। अभी मैं ऐसी जगह पे हूँ जहाँ पे इंडोर लाइट है, but good amount of light है, विंडो से भी लाइट आ रही है। और अभी यहाँ पे काफी मिनिमम, मतलब ज्यादा इंडोर लाइट नहीं है, तो कुछ ऐसी ऑडियो वीडियो क्वालिटी मिलने वाली है आपको। I hope आपको एक आइडिया लग जाएगा।
और ये देख रहे हो इसका जो कैमरा है, जो प्राइवेसी शटर होता है ना, Laptop के राइट साइड में बटन दे रखा है जो प्राइवेसी का काम कर सकता है। और ये काफी मतलब काफी टेक्टाइल और मतलब अच्छी क्वालिटी के साथ ये बटन दे रखा है। और अनलॉक ऑप्शन में यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पर IR scanner based face scanning का ऑप्शन मिलता है जो कि अच्छा काम कर जाता है। और जो इसकी हिंज है वो ओपन हो जाती है यहाँ पे 180 डिग्री तक, तो अगर आप लेट के बैठ के जैसे मर्जी कंफर्ट पोजीशन पे इसको इजीली काम कर सकते हैं इस पे आप। और कूलिंग के लिए यहाँ पे आपको नीचे और Laptop के बैक साइड जहाँ पे हिंज है ये स्पेस मिलता है इन और आउट के लिए। एंड पोर्ट्स की अगर बात करें, आपको राइट साइड एक यूएसबी ए पोर्ट मिलता है जो ऑलवेज ऑन है, मतलब Laptop बंद करके भी आप फोन वगैरह चार्ज कर सकते हैं। साथ में 3.5 जैक है, पावर बटन है और लेफ्ट साइड एक एचडीएमआई पोर्ट है, दो टाइप सी थंडरबोल्ट पोर्ट है। By the way HDMI port से आप 4K 60 FPS तक का आउटपुट ले सकते हैं। एंड सेम टाइम अगर डिस्प्ले की बात करते हैं इसके, तो यहाँ पे आप देखोगे बेजल्स बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिलते, 14 इंच 1920 बाय 1200 यानी कि फुल एचडी डिस्प्ले मिल जाती है। ये एक OLED Display है 60 हर्ट्ज और ये डॉल्बी एटमॉस के साथ तो आता ही है, डॉल्बी विजन का सपोर्ट भी आपको मिल जाएगा। 400 निट्स इसकी ब्राइटनेस है, डिस्प्ले ब्राइट इनफ फील कराएगी। व्यूइंग एंगल भी आपको अच्छे मिल जाते हैं।
एंटी रिफ्लेक्टिव डिस्प्ले नहीं है ये, ग्लोसी डिस्प्ले है ये, और कलर्स वगैरह नो डाउट काफी अच्छे आने वाले हैं भाई। OLED Display है ये। सो जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो और जो वीडियो वगैरह देखने का एक्सपीरियंस आपको अच्छा मिलने वाला है। कलर्स के लिए आपको 100% D C I P three मिल जाता है। इनकेस अगर आपको कंफ्यूजन है S R G B, D C I P three, N T S C colour gamut में, तो मैं आपके लिए एक वीडियो दे सकता हूँ, कमेंट में बताइए। खैर, यहाँ बात करने वाले Microsoft Copilot के बारे में। इनकेस आपको नहीं पता what is Microsoft Copilot, basically ये एक ए आई पावर्ड इंटेलिजेंट असिस्टेंट है जो आपको हेल्प करेगा आपको आंसर करने में, क्रिएटिविटी को इंक्रीज करने में एंड आपका टास्क कंप्लीट करने में। हाउ टू फाइंड, ये कुछ ऐसे काम करेगा। इसे फाइंड करने के लिए विंडोज सी प्रेस करना आपको। ये right corner side task bar में आइकन है, यहाँ से इसे ओपन कर सकते हैं। इसे कमांड देने के लिए हम अपनी ओएस या फिर यहाँ पर टाइपिंग या फिर इमेज के साथ कमांड दे सकते हैं। और इसका सबका अपना एक यूज पैटर्न हो सकता है। जैसे मैं अपने लिए बताऊं तो लाइक मैं कोई पीडीएफ रीड कर रहा हूं, Microsoft एज ब्राउजर को ओपन करते हैं। बेसिकली एज ब्राउजर के साथ इनबिल्ट कर दिया गया। रेफरेंस के लिए मैंने एक पीडीएफ ओपन किया हुआ है। अब मैं इस पीडीएफ को समराइज करना चाहता हूं, तो कमांड दूंगा मैं समराइज पीडीएफ, और ये थोड़ा सा टाइम लेगा, इंटरनेट से कनेक्टेड होता है। तो यहाँ पर इसने पूरी समरी को तैयार कर दिया शॉर्ट फॉर्म में। या फिर मैं इस पीडीएफ से टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट करना चाहता हूँ, ऐड अ स्क्रीनशॉट, यहाँ टैप करके मैं इस पार्ट को पर्टिकुलर ऐड कर देता हूँ, एक्सट्रैक्ट टेक्स्ट, एंटर। तो यहाँ से इसने इस टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट कर दिया। एक काम और कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पर एक वेबसाइट क्रिएट करते हैं फीडबैक से रिलेटेड। जरूरी नहीं है कि Microsoft एज ही ओपन हो, आप इसको नॉर्मल जैसे विंडोज सी से भी ओपन कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो यहाँ पे एज के साथ भी कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ टाइप करते हैं write H T M L code feedback website. मैं कुछ ऑप्शन देना चाहता हूँ like which includes good, better और बेस्ट और बैड ऑप्शंस, एंटर। तो यहाँ से इसने अपना पूरा कोडिंग शुरू कर दी। इसको मैं यहाँ से कॉपी कर सकता हूँ नोटपैड में, इसको यहाँ पेस्ट कर देते हैं और आप इसको जब मर्जी ओपन कर सकते हो। यहाँ से मैं इसको ओपन कर सकता हूँ, ये रेफरेंस के लिए था। एक और काम कर सकते हैं, लाइक मैं वीडियोस की थंबनेल बनाता हूँ। एक इमेज ये है, ये वाली कुछ इंटरेस्टिंग लग रही है, ये वाली इमेज स्मार्टफोन पे dual punch hole. <laughs> In fact मैं बेसिक टास्क भी दे सकता हूँ, लाइक सो इसको कमांड देते हैं change my display to light use करते हैं। मैं फोल्डर भी ओपन कर देता हूँ यहाँ पे साइड बाय साइड, यस करना पड़ेगा। तो ये हमारा चेंज हो गया। तो इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं और आपको लिमिट भी मिलती है फ्री और एडवांस की। मेरा लिमिट ओवर हो चुका है 24 आवर्स के लिए। तो यहाँ पर Microsoft Copilot बेसिक वर्जन आपको फ्री मिलता है और एडवांस वर्जन के लिए आपको पे करना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट वर्जन मिलते हैं, लाइक गिटहब Copilot जो कि प्रोग्रामर्स के लिए है, Microsoft Copilot उनके लिए जो कि Microsoft वर्ड, एक्सेल ये सब यूज करते हैं, एंड पावर प्लेटफॉर्म Copilot जो कि डाटा एनालिस्ट के लिए है। और मैंने चेक किया इसका जो Performance कैसा है, बिकॉज यहाँ पे न्यू प्रोसेसर है intel core ultra 7। Recent मैंने गैलेक्सी बुक 4 में ये प्रोसेसर टेस्ट किया था, उसका प्राइस ज्यादा था, वो इकोसिस्टम वगैरह मिलता है उसमें, ये उससे कम प्राइस पे आता है। और इसका जो मैं स्कोर दिखाता हूँ कुछ, ये इसका एस एस डी रीड एंड राइट स्पीड है, साथ में हमारे पास पीसी मार्क टेन है, गीक बेंच है, सीने बेंच स्कोर है। इसको मैंने इनिशियल जितना टेस्ट किया है, इसको लॉन्ग टेस्ट नहीं किया वैसे मैंने भी, बट इनिशियल जो टेस्ट किया है डेफिनेटली ये प्रोसेसर पावरफुल इनफ है। चाहे आपको यहाँ पे लाइट रूम यूज करना हो, चाहे आपको यहाँ पे मल्टीटास्किंग करनी हो या आपको कोडिंग करना हो, तो इन सारे कामों के लिए Performance अच्छा मिल जाएगा बिकॉज इसका जो रैम है काफ़ी फास्टर है, प्रोसेसर भी अच्छा है और जेन फोर एस एस डी भी मिल जाती है। और नॉर्मल टास्क में Laptop ज़्यादा हीट नहीं हो रहा है, थोड़ा बहुत फील हुआ हमें, लैब पे फील होता है ज़्यादा देर काम करने पे। ये कोई Gaming या editing Laptop नहीं है प्रॉपर, उसके लिए आपको सिमिलर रेट में अदर ऑप्शंस मिलते हैं। ये ऑफिस प्रोफेशनल्स, मल्टीटास्किंग, ये सारे काम कर सकते हैं। नो डाउट अगर आप चाहें टेन एट्टी पी वीडियो या फिर फोर के वीडियो एक दो लेयर तक एडिट कर सकते हैं, पावरफुल इनफ है उसके लिए। और one important question, thirty two G B का रैम है, वन टी बी एस एस डी है, इसको आप अपग्रेड नहीं कर सकते, but same time thirty two G B RAM sufficient है, जिस तरह के यूजर को टारगेट करता है काफी है। What about pricing? वैसे मेरे पास जो यूनिट है इसका जो प्राइस है वो है one lakh four thousand nine hundred ninety rupees, लेकिन आप Lenovo डॉट कॉम वेबसाइट पे जाके आप अपना बिल्ड योर पीसी का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो भी सिलेक्ट करते हैं उस हिसाब से आपका प्राइस और बाइंग ऑप्शन आ जाता है। इनफैक्ट मेरे पास Lenovo की तरफ से एक कूपन भी आया हुआ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। आप इस कूपन को अप्लाई करके थ्री थाउजेंड का डिस्काउंट ले सकते हैं, या फिर आप जैसे फाइव वन टू जीबी लेते हैं तो इसी कूपन को अप्लाई करके आपको वन टीबी की एसएसडी अपग्रेड मिल जाएगी। और अगर आप OLED ऑप्शन पे अपग्रेड करते हैं तो सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। कैसा लगा आपको ये Laptop कमेंट सेक्शन में बताइए। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।